कुछ साल पहले Narendra Modi जी ने ये हिंदुस्तान का जो पॉलिटिकल फाइनेंस का सिस्टम है उसको साफ करने की बात की थी और इलेक्टोरल बॉन्ड्स का जो कॉन्सेप्ट है वो Narendra Modi जी ने डेवलप किया और उसको इम्प्लीमेंट किया। और कुछ ही दिन पहले इलेक्टोरल बॉन्ड की सच्चाई देश को दिखी है। बेसिकली जो Narendra Modi जी ने इलेक्टोरल बॉन्ड का कॉन्सेप्ट रखा है वो दुनिया का सबसे बड़ा एक्सटॉर्शन रैकेट है। मैं फिर से कह देता हूं, दुनिया का सबसे बड़ा नेशनल लेवल का एक्सटॉर्शन रैकेट है। कंपनियों से हफ्ता लेने का तरीका है, कंपनियों से कॉन्ट्रैक्ट्स का शेयर लेने का तरीका है और शायद सबसे बड़ा, दुनिया में सबसे बड़ा भ्रष्टाचार का स्कैम है। इसके सब आंकड़े आपके सामने हैं। पूरी कंपनी की लिस्ट अभी आई नहीं है। इसमें शेल कंपनीज हैं, इसमें सीबीआई ईडी से प्रेशर डाल के पैसा लिया जा रहा है, डेट्स हैं। कंपनी पर केस लगता है, उसी के थोड़े दिन बाद बीजेपी को पैसा मिलता है, हजारों करोड़ रुपए का कॉन्ट्रैक्ट मिलता है, कॉन्ट्रैक्ट का एक कट बीजेपी को डायरेक्ट मिलता है। तो ये प्रधानमंत्री का कॉन्सेप्ट है और दुनिया में सबसे बड़ा भ्रष्टाचार का, करप्शन का उदाहरण है।
ये Rahul Gandhi ने बहुत बड़ी बात वैसे कह दी है सुप्रिया श्रीनेत कि दुनिया का सबसे बड़ा वसूली का रैकेट है और ये एक तरह से इसके नाम पर ऐसे वसूली की जा रही है, एक्सटॉर्शन रैकेट है, ये भी कह दिया, बहुत बड़ी बात है। लेकिन इस कहने का कोई सॉलिड आधार नहीं है। आप सिर्फ इस आधार पर कि फला कंपनी पर ईडी का छापा पड़ा और उस कंपनी ने 100 करोड़ का बॉन्ड खरीदा, वो बॉन्ड किसको गया अभी साबित नहीं हुआ है। चाहे लॉटरी वाले का बॉन्ड हो, चाहे मेघा इंजीनियरिंग का बॉन्ड हो, चाहे किसी नवयुग इंजीनियरिंग का बॉन्ड हो, चाहे किसी और का बॉन्ड हो, जो लंबी लिस्ट आपने ट्विटर पर डाली है उसका भी। तो फिर ये इस आधार पर कहना कि एक्सटॉर्शन रैकेट है, ये तो बहुत बड़ा बयान है सुप्रिया श्रीनेत।
तो जिसका ईडी, सीबीआई और इनकम टैक्स पर रेड होगी और उसके बाद वो अगर बॉन्ड खरीदेगा तो उसको एक्सटॉर्शन नहीं तो और क्या कहा जाएगा।
कुछ साल पहले Narendra Modi ji ने
इसमें तमाम ऐसी कंपनियां हैं जिनके ऊपर रेड हो रही थी, जिनके ऊपर छापे पड़ रहे थे, अब उनके ऊपर कोई एक्शन नहीं हो रहा।
ये।
उन्होंने बड़े बड़े बॉन्ड खरीद कर वो बैठे हुए हैं। आपने सुना किसी के इन कंपनीज के किसी एमडी को जेल जाते हुए या किसी एमडी को पूछताछ करते हुए? बड़े बॉन्ड खरीद लिए। मैं तो कह रही हूं ना, आज की तारीख में अगर 3 ईडी के लोग एक दफ्तर में जाकर एक लड़के से कहें कि आपकी ईडी रेड हो रही है, लड़का पेपर दिखा के कहे मैंने इलेक्टोरल बॉन्ड खरीद लिया, बात खत्म, वो वापस दुम दबा के चले जाएंगे। यही एक्सटॉर्शन है। और इस एक्सटॉर्शन में सरकार ने, Narendra Modi ji ने पूरी सरकार को शामिल कर दिया है। ये दिक्कत तलब बात है,
लेकिन मैं ये जानना चाह रहा हूँ इसका आधार, मतलब ये सिर्फ आपका एजम्पशन है ना सुप्रिया, मैं सिर्फ ये कह रहा
बिल्कुल असम्पशन नहीं है। आप मुझे एक बात बताइए, 12,000 करोड़ के आसपास, उससे थोड़ा ऊपर पैसा आया, 6100 करोड़ के आसपास पैसा बीजेपी को गया।
हूँ। बीजेपी को गया, ठीक है।
ये इंटेलिजेंट अजम्पशन नहीं है, ये इंटेलिजेंट एक्सट्रापोलेशन है। डेटा जब आता है तो हम डेटा एनालिसिस जब करते हैं तो हम कनेक्ट करते हैं डॉट्स को। एक कंपनी है, उस पर ईडी की रेड हुई, फ्यूचर, चलिए फ्यूचर वाली कंपनी का ही मान लेते हैं, उस पर ईडी की रेड हुई, 406 करोड़ की प्रॉपर्टी जो थी वो अटैच कर दी गई। 3 दिन के अंदर उसने 100 करोड़ का बॉन्ड खरीदा। उसने वो 100 करोड़ का बॉन्ड किसको दिया? ये तो डेटा साइंस और क्या है, आप हर चीज में थोड़ी मैग्नीफाइंग ग्लास। अब ये काम एजेंसीज का था, लेकिन उस एजेंसीज को आपने वसूली, हफ्ता वसूली के एजेंट बना दिए हैं। तो असलियत ये है कि जिस कंपनी की 406 करोड़ की प्रॉपर्टी अटैच हुई और उसने 3 दिन बाद ही 100 करोड़ का बॉन्ड खरीदा, तो वो बॉन्ड किसको दिया होगा? हम तो ये सवाल उठा रहे हैं और यही एक्सटॉर्शन है। और ये तो 4 साल का बच्चा भी बता देगा किसको दिया। हम कोई कोर्ट तो है नहीं कि हम जजमेंट में बैठेंगे और कहेंगे कि बीजेपी को दिया। हमारी तो एक दूसरी बात है और वो बात बड़ी है। हम तो ये कह रहे हैं कि अगर ये पैसा अनकॉन्स्टिट्यूशनल कहा जा रहा है और अगर ये रिश्वतखोरी साफ साफ दिख रही है तो कोर्ट्स को सुओ मोटो कॉग्निजेंस लेके इस पैसे की वापस रिकवरी करानी चाहिए। कौन है जो इस रेड के बाद पैसा ले रहा है? अगर एक कंपनी को दागदार माना जा रहा है, उस कंपनी पर सरकार हावी है और जिस पार्टी की सरकार है वही उससे पैसा डकार रही है। गजब मतलब खेल चल रहा है। ये जो खेल है इसको लूट, महालूट और एक्सटॉर्शन ही कहा जाता है और कुछ नहीं कहा जाता है।
मेरे सामने अभी कुछ ईडी का ट्वीट है पुराना, जुलाई 2019 का ट्वीट है, 22 जुलाई 2019 का, 15 मई 2023 का और 23 दिसंबर 2021 का, 3 ट्वीट है। तीनों ट्वीट उस लॉटरी किंग से जुड़ा हुआ है जिस लॉटरी किंग ने 1300 करोड़ का बॉन्ड खरीदा। ईडी के ट्वीट में कहा गया जुलाई 2019 में ED attaches under PMLA asset consisting of 61 flats, 82 open plots and 6 plots with building located in Coimbatore district worth rupees 119 crores of Santiago Martin and his associates in lottery scam। इसी तरह मतलब समझिए कि 82 ओपन प्लॉट, 6 प्लॉट जिसमें बिल्डिंग बना हुआ है, 61 और फ्लैट्स, ये सारे ईडी ने अटैच किए पीएमएलए के मामले को दर्ज करने के बाद के तहत मामले में। और उसके बाद फिर दूसरा है कि ईडी ने 11/5/2023 और 12/5/2023 को उनके चेन्नई में रेजिडेंशियल जो परिसर है वो और जो उनके कारोबारी दफ्तर है सेंटियागो मार्टिन और जो फ्यूचर गेमिंग सॉल्यूशन के जो प्रमोटर मालिक है उनको फिर पीएमएलए के तहत फिर वहां कार्रवाई हुई। फिर ईडी ने तीसरी बार कार्रवाई की 23 दिसंबर 2021, फिर उसमें वही कहा गया कि सिक्किम लॉटरी स्कैम केस में भी उनके खिलाफ कार्रवाई हुई और ईडी ने 258 करोड़ की उनकी प्रॉपर्टी अटैच की और टोटल जो अटैच की वो 277 करोड़ तक हो गया। ये तीनों ईडी का ट्वीट है। अब इस ट्वीट के बाद और उसके बाद फिर जानकारी आती कि 1300 करोड़ एक लॉटरी वाला जिस पर लगातार ऐसे ही आरोप हो और उन लॉटरी वाला अपना प्रॉफिट भी ऐसा ना दिखाता हो जिससे कई गुना ज्यादा, 6 गुना ज्यादा वो पॉलिटिकल पार्टी को चंदा देता है। तो ये एक कनेक्टिंग डॉट अगर कहोगे तो अभी फिर मैं कहूंगा ये जंक्शन हो सकता है।
मुझे लगता है अजम्पशन के अलावा शब्द हम एक्सट्रैपोलेशन यूज करते हैं। डेटा माइनिंग में, डेटा साइंस में डेटा जब आता है तो डेटा से एक पैटर्न लगाया जाता है, उसको एक्सट्रैपोलेशन कहा जाता है। ये डेटा हमारे सामने दूध का दूध पानी का पानी हो जाता अगर मिलान होता, क्योंकि मिलान नहीं हुआ है तो थोड़ी बहुत अकल भगवान ने हम लोगों को दी है, उस अकल का प्रयोग कर रहे हैं, उस अकल को एक्सट्रैपोलेशन कर रहे हैं, इवेंट्स पर डेट्स रख रहे हैं, उसके बाद क्या हुआ वो कर रहे हैं। जो एक नॉर्मल इंसान को जिसको थोड़ी बहुत समझ हो करता, वो करने का प्रयास हो रहा है।
चलिए सुप्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। लेकिन ये बताइए, क्या आपको लगता है, आखिरी सवाल, कि सुप्रीम कोर्ट के आज के आदेश के बाद कि एसबीआई को ये कहना कि आप सारे जो बॉन्ड हैं जिसके यूनिक नंबर आपने नहीं दिए वो सारे यूनिक नंबर के साथ जानकारी दें, तो अब तो उसके बाद जब भी ये जानकारी आएगी तब तो जितने भी बॉन्ड हैं हर बॉन्ड के बारे में जानकारी मिल जाएगी, हम मानकर चले।
धन्यवाद, बहुत धन्यवाद। मैं आशा करती हूँ मिल जाएगी। मुझे लगता है जिस तरह से एसबीआई ने ना नुकुर हाय तौबा मचाई कि बॉन्ड ना देना पड़े, एसबीआई का भी पर्दाफाश हुआ है। एक संस्था पर किस तरह से सरकार हावी है, ईडी सीबीआई इनकम टैक्स की तो कोई खैर साख बची नहीं, क्रेडिबिलिटी नहीं बची, लेकिन देश का सबसे बड़ा बैंक जहां पे 48 करोड़ लोगों का अकाउंट है, वो भी इस तरह की हरकतें करे तो थोड़ी सी चिंता होती है। मुझे लगता है एसबीआई को कुछ नहीं तो अपनी बची खुची साख को ही संभालना चाहिए और एक सरकार के लिए काम नहीं करना चाहिए, क्योंकि सरकारें तो बदलती रहती हैं, आपकी क्रेडिबिलिटी तो एज एन इंस्टीट्यूशन बनी रहनी चाहिए।
नहीं, अगर कोई आदमी ऐसे सोचेगा तो दिखेगा यही कि कोई कंपनी, चाहे मेघा इंटरप्राइजेज हो, चाहे बहुत सारी कंपनियां हैं जिसका डिटेल हमने पढ़ा, सबसे बड़ा तो लॉटरी वाला जिसने 1300 करोड़ का बॉन्ड दिया, जो लॉटरी वाले किंग है, लॉटरी किंग, और उनके बेटे ने बीजेपी ज्वाइन कर ली थी पहले, उसकी तस्वीर भी देख रहा हूँ ट्विटर पर बहुत लोग वायरल कर रहे हैं, सेंटियागो मार्टिन जो नाम के शख्स जो लॉटरी की कंपनी चलाते हैं, और उन्होंने 1300 करोड़ का चंदा दिया, जिनके दफ्तरों की तस्वीरें आ रही है, लग रहा है छोटा मोटा कोई 25-50 करोड़ वाली कंपनी भी नहीं होगी, लेकिन चंदा दिया और उसके पहले 400 करोड़ का एसेट जब्त होना, ईडी का रेड, 10 साल तक ईडी और इनकम टैक्स के निशाने पर होना, तो ये सब बात तो एक तरह से कुछ चीजें दिखती है।
जी हाँ, जी हाँ,
अब वो डॉट कनेक्ट आप कर रही है, मैं कुछ नहीं कर रहा हूं, या आप भी जो कर रही है वो तारीखों का मिलान करके कर रही है कि बीच में कुछ गड़बड़ झाला है।
बिल्कुल
अब जो सीबीआई एसबीआई ने जो पहले डेटा दिया था उसमें यूनिक आईडी, यूनिक नंबर नहीं था, जो कोड जिससे बॉन्ड का मिलान हो। आज जो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि आप कोड के साथ जानकारी दीजिए, जैसे यूनिक नंबर आएगा तो कोई भी आदमी मिला पाएगा कि ये जो बॉन्ड है, ये जैसे मेरे पास ये 25-30 पन्ने हैं, अब ये जो ये है एबीसी इंडिया लिमिटेड का जो 1 करोड़ का बॉन्ड है या एसएल माइनिंग का 1 करोड़ का बॉन्ड है, तो कोई भी मिला पाएगा कि ये इसका यूनिक नंबर ये है, तो इस पन्ने में खोजेगा कि ये जो पार्टियों का पन्ना है जिसमें भरे पड़े हैं सबसे अधिक बीजेपी के नाम, तो कोई मिला पाएगा कि इसमें ये बॉन्ड यहाँ किसको आया।
बिल्कुल बिल्कुल
और उसके बाद अगर उसका कनेक्शन ईडी से है, अगर ईडी ने छापे मारे, अगर ईडी उसके पीछे ईडी की कार्रवाई हो रही थी, पीएमएलए में अगर कार्रवाई हो रही थी, अगर इनकम टैक्स से छापे मारे गए, अगर संपत्ति जब्त हुई, तो फिर ये तो सवाल होगा कि फिर वो आदमी चंदा कैसे दे रहा था। अब अगले सवाल से पहले सुप्रिया, एक जानकारी जो मैं देख रहा हूं, बहुत सारे रिपोर्टर, उन सारे रिपोर्टर को मैं सलाम करूंगा जो रिपोर्टर कल रात से उस डेटा को लेकर, जो डेटा लगभग 750 पन्ने का है, उस डेटा को मिलान कर रहे हैं और कहीं न कहीं डॉट को कनेक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं, चाहे वो नितिन सेठी हो जिनकी पूरी टीम जो रिपोर्टर्स कलेक्टिव की टीम हो या क्विंट की टीम हो।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
कुछ स्क्रीन पर मैं दिखा रहा हूं, ये नितिन सेठी की टीम ने, रिपोर्टर्स कलेक्टिव ने बहुत सारे ऐसे आंकड़े को जुटाकर या जोड़कर कनेक्टिंग डॉट्स जिसको कहते हैं, डॉट को कनेक्ट करने की कोशिश की है। बहुत सारे न्यूज लॉन्ड्री के रिपोर्टर्स या न्यूज मिनट के रिपोर्टर, बहुत सारे लोग काम कर रहे हैं। जो चैनल को काम करना चाहिए था, सारे चैनल ने, ज्यादातर चैनल ने सन्नाटा साध रखा है, कहीं से इस पर खबर नहीं है। इतनी बड़ी बात, इतना बड़ा घोटाले के शक्ल में सामने है, और जिसको कहते हैं लैटिन शब्द है क्विड प्रो को, कुछ लेन देन, कुछ के बदले कुछ, लेकिन कहीं कुछ हो नहीं रहा।
बिल्कुल एग्जैक्टली।
अब अगले सवाल से पहले एक जानकारी, जैसे क्विंट में देखा मैंने, रोमा रागिनी की रिपोर्ट है कि बीजेपी ने अप्रैल 2019 में और मई 2019 में, मतलब अप्रैल 2019 और मई 2019 लोकसभा के चुनाव हो रहे थे, 2 साल में बीजेपी ने अप्रैल में 1000 करोड़ और मई में 700 करोड़, मतलब 1700 करोड़, लगभग 1750 करोड़ बीजेपी ने चुनाव के समय इनकैश किए। मतलब पीछे से पाइपलाइन से पैसा आ रहा था चुनाव के समय, अब वो कैसे आ रहा था, जब डेटा आएगा तो जानकारी आएगी।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो सुप्रिया, ये सब बातें तो आपने कह दी, लेकिन इसके आधार पर ठीक है, होगा यही कि सरकार में जो लोग बैठे हैं, चुप्पी साधे बैठे हैं, वो कहेंगे ठीक है, कांग्रेस के प्रवक्ता, कांग्रेस के नेता Rahul Gandhi, मल्लिकार्जुन खड़गे या कोई हम जैसे यूट्यूब पर लोग ये डॉट कनेक्ट करके और तारीखों का मिलान करके या कोइंसिडेंस बता रहे हैं, इससे फर्क क्या पड़ता है।
अजीत जी, मैं एक बात यहां पर रखना चाहती हूं और वो बात रखनी जरूरी है क्योंकि बहुत बड़ा विरोधाभास है और वो बात समझनी होगी सबको। मैं आपको बताती हूं, एक तरफ तो इस तरह की तस्वीर उभर रही है कि भारतीय जनता पार्टी लगातार चंदा चोरी कर रही है। एक तरह से देखिए तो चंदे के बदले धंधे दिए जा रहे हैं, चंदे के बदले या तो जांचें की जा रही हैं या बंद की जा रही हैं। और दूसरी तरफ सिक्के का दूसरा पहलू आपको बताती हूं, कल चुनाव आयोग चुनाव की तारीखें घोषित करने वाला है। हम कुछ हफ्ते दूर हैं, अब मुहाने पर है ये देश चुनाव के 2024, और इस देश के सबसे प्रमुख विपक्षी दल कांग्रेस पार्टी के सारे अकाउंट फ्रीज किए हुए हैं, सारे अकाउंट फ्रीज हैं। हमारे पास आज चुनाव लड़ने की राशि नहीं है, चुनाव लड़ने का पैसा नहीं है। हम रैली कैसे करेंगे, हम अपने विज्ञापन कैसे चलाएंगे, चाहे वो यूट्यूब पे हो या Facebook पे हो या अखबारों पर हो या टीवी पर हो, हम कहां से ये चुनाव लड़ेंगे, हम अपने कैंडिडेट्स को क्या देंगे, प्रचार प्रसार कैसे करेंगे, हमें नहीं पता है। हमारे सारे अकाउंट्स फ्रीज है। और इनकम टैक्स ने पहले 69 करोड़ और अब 3 दिन पहले 50 करोड़ स्वतः अपने मन से निकाल लिया। और मैं यहां पर बताना चाहती हूं, जनता को पता होना चाहिए कि ये क्यों किया क्या। कांग्रेस पार्टी का अपने एमपीज और एमएलएज को एक हमारा स्वतः हम करते हैं, साल की पूरी सैलरी में से एक महीने की सैलरी हम पार्टी को डोनेट करते हैं। 24 लोगों ने अपनी सैलरी डोनेट करी जो करीब 14 लाख रुपए बनी। 14 लाख, मात्र 14 लाख रुपए। वो पैसा कैश में जमा हुआ। शायद वो गलती हुई हमसे, हमने कहा इस पर टैक्स ले लीजिए आप, 30% इस पर ले लीजिए, करीब 5 लाख रुपए होता। नहीं, हम उस पर नहीं लेंगे। उस साल की हमारी इनकम 199 करोड़ थी, हमारा खर्चा 197.5 करोड़ था। हमने कहा जो बची हुई है 1.5 करोड़ उस पर ले लीजिए 30%, करीब 50 लाख हो जाएगा। 5 लाख नहीं तो 50 लाख नहीं, 14 लाख की गलती 135 करोड़ रुपए की टैक्स वसूली की जा रही है। सबसे प्रमुख विपक्ष, तो हम चुनाव कैसे लड़ेंगे? क्या ये एक फ्री और फेयर इलेक्शन है? क्या संस्थाओं को काबिज करने के बाद, मीडिया को काबिज करने के बाद, अगर आप विपक्ष की फंडिंग का गला दम तोड़ देते हैं, अगर आप विपक्ष की फंडिंग को दबा देते हैं, तो चुनाव कैसे लड़ा जाएगा? और ये वो पार्टी कर रही है जो सत्ता में बैठकर कानून बनाकर भ्रष्टाचार कर रही है, कानून बनाकर रिश्वतखोरी कर रही है, कानून बनाकर जिसने इस देश की सारी संस्थाओं को वसूली पर, रैकेट पर लगा दिया है। आप सोचिए कितना बड़ा विरोधाभास है। आज इस देश की जनता को, कोर्ट्स को, इलेक्शन कमीशन को यह सोचना पड़ेगा कि कहां है लेवल प्लेइंग फील्ड, कैसे लड़ा जाएगा चुनाव। ये सवाल है आज इस देश और हमारे सामने भी।
लेकिन सुप्रिया, फिर ये बात भी तो होगी कि भाई जो सत्ताधारी दल होता है, अगर बीजेपी की सरकार है, 10 साल होने जा रहे हैं, बहुत सारे लोगों को लग रहा है कि हो सकता है वही फिर से 2024 में आ जाए, प्रधानमंत्री modi 400 पार का नारा दे ही रहे हैं, एक दर्जन से ज्यादा राज्यों में सरकार है, तो जो कॉर्पोरेट है, पूंजीपति है, कारोबारी है, जिसे ठेके लेने हैं, जिसे टेंडर लेना है इंफ्रास्ट्रक्चर में, ब्रिज में और जो काम करना है, तो उसको लगेगा कि भाई उसी को दो जिससे काम मिलेगा।
नहीं, ऐसा होता नहीं है। 2004 से 14 हमने भी तो अभी रिसेंट हिस्ट्री में सरकार चलाई है, 50-50% डोनेशन कांग्रेस को और बीजेपी को मिलता था, वो क्यों बदल गया? आज सवाल इस बात का है, वो इसलिए बदल गया क्योंकि भारतीय जनता पार्टी खुद तो पैसा वसूली करेगी, खुद तो लेगी पैसा, लेकिन अगर कोई विपक्ष को पैसा देगा तो उसके खिलाफ हर एजेंसी के बक्कल खोल दिए जाएंगे। इसलिए लोग डरते हैं, इसलिए लोग पैसा नहीं दे रहे हैं। हर व्यक्ति एक अच्छा देश चाहता है जहां पर एक प्रमुख विपक्ष चाहता है जो उसकी आवाज बने, वो क्यों नहीं बनने दिया जा रहा है? सवाल इस बात का है। और मुझे ऐसा लगता है इसका जवाब बीजेपी का रचा हुआ स्वांग, उनका रचा हुआ डर, उनकी रची हुई साजिश है। ऐसा बिल्कुल नहीं होता था कि कोई अगर बीजेपी को फंडिंग करता था तो हम उसके पीछे इनकम टैक्स, ईडी और सीबीआई छोड़ देते थे, उनको वसूली एजेंट बना देते थे। ऐसा कभी नहीं हुआ इस देश में।
मैं सुप्रिया आपसे अगला सवाल लेने से
और मैं एक बात जरूर कहना चाहूंगी, अगर इतनी ही अच्छी बीजेपी की तरकीब है और इतनी ही अच्छी उनकी नीतियां हैं, तो ऐसा क्यों है कि बीजेपी के नीति को देखते हुए लोग इन्वेस्ट नहीं कर रहे हैं? 14 लाख लोग छोड़ के देश की नागरिकता चले गए। ऐसा क्यों हो रहा है कि कॉर्पोरेट इन्वेस्ट नहीं कर रहा है? इतना इतना चंदा देने के बावजूद कॉर्पोरेट ने ये मन बना लिया कि भैया शांति बनी रहे, हम लोगों को जेल ना भेजे सरकार किसी औने पौने चार्ज पर। ये असलियत है इस देश की।
मैं अगला सवाल लेने से पहले सुप्रिया, जैसे बहुत सारी जानकारियां ट्विटर पर आ रही है, जैसे न्यूज मिनट की एक स्टोरी है आयुष तिवारी की, स्क्रीन पर न्यूज मिनट का जो स्क्रीनशॉट है दीजिए, कि एसबीआई ने, हालांकि ये कल रात से बात कही जा रही है कि एसबीआई ने जो पहले आरटीआई से जानकारी मिली थी कि 2018 मार्च से लेकर अब तक 28,030 बॉन्ड बेचे, लेकिन जो आंकड़े जारी हुए उसमें 18,871 बॉन्ड की जानकारी मिली।
जी हाँ, वो भी मिसमैच है, डोनर और रिसीवर के कॉलम में मिसमैच है।
बहुत बहुत मिसमैच है।
मिसमैच है। तो 12,516 करोड़ जिसकी कीमत है, तो 4,000 करोड़ के 9,159 बॉन्ड की जानकारी नहीं है। तो मतलब 4,000 करोड़ के, लगभग 4,000 करोड़ के बॉन्ड की जानकारी नहीं है। तो पहले तो वो जानकारी
मैंने अजीत जी ये कहा था कि 6 साल बॉन्ड का पैसा लिया गया, लेकिन जानकारी सिर्फ 5 साल की हमारे पास, और उस 5 साल में भाजपा को 6100 करोड़ और समूचे विपक्ष को बाकी पैसा मिला है, हमें वो 1100 करोड़ मिला है। ये एक साल का डेटा इंक्लूड नहीं किया गया, तब ये हालत है।
तो अब कई कई ऐसी स्टोरी आ रही है, बहुत सारी ऐसी कंपनियों का जिक्र हो रहा है कि जिस कंपनी का टोटल प्रॉफिट जितना था उससे कई गुना ज्यादा उसने डोनेट किया। उसमें फ्यूचर गेमिंग कंपनी भी है, लॉटरी वाली, जिसने अपने प्रॉफिट से 6 गुना ज्यादा पॉलिटिकल पार्टी को एक साल में दिया। यह जो रिपोर्टर्स कलेक्टिव की स्टोरी है। ऐसी बहुत सारी कंपनियां स्क्रीन पर आप देख रहे हैं। तो ये एक तरह से आपका आरोप या बहुत सारे लोग जो मान रहे हैं कि कुछ तो ऐसा था जो साफ साफ ब्लेटेंटली दिख रहा है कि अगर ईडी, सीबीआई या इनकम टैक्स किसी के पीछे है, और अगर भाई अब तक क्या हो रहा था, अब तक हम पॉलिटिकल उसमें देख रहे थे 6-7 साल में कि किसी विपक्ष के नेता के पीछे केंद्रीय एजेंसियां लगी हो और उसके दरवाजे पर पहुंच चुकी हो, हो सकता है गिरफ्तारी होने वाली हो, छापा मारा जा रहा हो, अचानक बीजेपी की वॉशिंग मशीन जिसका जिक्र करते आया, बीजेपी ज्वाइन किया, बच गए। तापस रॉय अभी ताजा ताजा टीएमसी के नेता ज्वाइन किया है उन्होंने बंगाल में, और बहुत सारी लंबी लिस्ट है जिस पर हम लोग बहुत बात कर रहे हैं।
बिल्कुल
लेकिन अब ये सामने आ रहा है कि कंपनियों से भी यही हो रहा था कि आप या तो ईडी से बचने के लिए इधर आओ या धंधा लेने के लिए इधर आओ। यही आरोप आज विपक्ष और आप सब लोग लगा रहे हो।
बिल्कुल, मुझे लगता है Rahul Gandhi जी ने थोड़ी देर पहले इस पर बोला और उन्होंने दूध का दूध और पानी का पानी कर दिया। उन्होंने बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर बोला है कि ये एक ऑर्गेनाइज्ड एक्सटॉर्शन रैकेट है जो सरकार का पूरा तंत्र इस समय चला रहा है। आप कट लेकर प्रोजेक्ट्स दे रहे हैं, प्रोजेक्ट चाहिए तो कट देना पड़ेगा, कट आ रहा है बॉन्ड के रूप में। देखिए मैं क्या बोलने की कोशिश कर रही हूँ, बॉन्ड से पार्टी पैसा ले रही है, प्रोजेक्ट सरकार दे रही है, सरकार की एजेंसी जांच कर रही है, पैसा उन्हीं संदिग्ध कंपनियों से बीजेपी ऐंठ रही है। ये कौन सा तरीका है? मतलब how can a ruling party take money from the companies that are being probed by its own government? आप इसीलिए तो ईडी सीबीआई इनकम टैक्स की रेड करा रहे हैं, क्योंकि आप कथित तौर पे मान रहे हैं कि कुछ गलत हुआ है, और उन्हीं कंपनियों से पैसा उन रेड के बाद जब आपको पता है लेने में आपको कोई परहेज नहीं है। आज निर्मला सीतारमन जी किसी कंपनी के किसी चैनल की कॉन्क्लेव में थी, उन्होंने कहा नहीं रेड के बाद पैसा नहीं आया। ये सारी तारीखें करके उनको दिखानी चाहिए कि एक एक पैसा रेड के बाद आया है। रेड करो और पैसा ऐठो।
मैं तो कह रहा हूं नहीं, रेड के बाद या पैसा लिया गया या नहीं लिया गया, जो जिस कंपनी के पीछे अगर ईडी और इनकम टैक्स है, जिस कंपनी के पर छापे मारे गए, जो रेडार पर है, तो वह पैसे लेने से पहले आप चेक तो करोगे कि किससे पैसे ले रहे हो। हमारे खाते में मोहम्मद जुबैर नाम के एक फैक्ट चेकर के खाते में अगर कहीं से कोई डोनेशन 50 लाख 50,000 दे देगा तो आप पकड़ लोगे कि डोनेशन कैसे आया, जबकि वो डोनेशन कोई भी आदमी कहीं दे सकता है। भाई मेरे यूट्यूब पर एक ज्वाइन बटन है, उस ज्वाइन बटन में कोई भी आदमी कहीं दुनिया से ज्वाइन करके उसमें 200-400 रुपए जो भी होगा दे सकता है। कल को आपको पकड़ना होगा तो आप लिस्ट लेकर आ जाओगे कि आपको तो यहाँ से कनाडा से पैसा आया, क्यों? लेकिन मैं नहीं जानता, वो एक जो फंडिंग है क्राउड फंडिंग का हिस्सा है। और यहाँ तो जो जिसके पीछे ईडी है, जिसके पीछे इनकम टैक्स है, तो छापे मारे जा रहे हैं, आप उससे पैसा भी ले रहे हो और धंधा भी दे रहे हो। यही तो चीजें स्टैब्लिश अगर होती है तो ये बात कहाँ रह गई कि छापे के पहले लिया छापे के बाद लिया।
मतलब आप ये सोचिए कि जो चीज पॉलिटिशियंस के लिए कही जाती थी कि आप सिर्फ ऑपोजिशन के खिलाफ ईडी सीबीआई इनकम टैक्स करते हो, आप यही काम तो कॉर्पोरेट्स के लिए भी कर रहे हो। इसीलिए तो छोटे लघु मध्यम उद्योग लगातार बंद होते जा रहे हैं। कहां से 30,000 एमएसएमई बंद हो गए? क्योंकि उनके पास थोड़ी है बॉन्ड खरीद खरीद के देने का पैसा, जिनके पास लाखों करोड़। और अभी तो मैंने इसके वो डिटेल्स नहीं दिए जहां पर बड़े बड़े उद्योगपतियों ने अपने नाम से नहीं लेकिन अपनी सब्सिडरीज के नाम से, जिनके नाम उनके इतर नहीं है, उनके नाम से खरीदा है पैसा। आज एक निर्लज्ज पत्रकार को मैं देख रही थी, वो एक कुछ बोल रहा था, मुझे किसी ने दिखाया कुछ, एक छुटभैया है पत्रकार, वो कुछ कह रहा था कि अडानी अंबानी का पैसा नहीं है। अरे आपको सब्सिडरी का मतलब ही नहीं पता है। अभी तो वो भी डिटेल हम डालेंगे, थोड़ा टाइम दीजिए, वो भी डिटेल डालेंगे कि किस सब्सिडरी ने कितना पैसा दिया है। तो मेरा अपना मानना यह है कि अगर मिलान भी ना करनी पड़े, अगर जो सुप्रीम कोर्ट ने एक राहत दे दी थी एसबीआई को कि चलिए मिलान मत करिए, और भाजपा ने बड़ी सांस ऊपर की ऊपर नीचे की नीचे थी, हवा टाइट थी, लेकिन फिर चलिए they breath a sigh of relief जिसको कहते हैं, उसके बाद भी दूध का दूध और पानी का पानी हो गया है। बड़े बड़े लोगों से पैसा रेड के बाद वसूला जा रहा है भाई। तो ये छापा वसूली अगर इसको मैं ना कहूं तो इसको क्या नाम दूं? आप बॉन्ड खरीद कर दे दीजिए, उसके बाद आपको 9,000 करोड़ का कॉन्ट्रैक्ट मिल रहा है।
भाई देखिए, वही जो लॉटरी किंग है, लॉटरी वाला, उसमें भी तो यही बात आ रही है कि लॉटरी किंग जो है जिसने 1300 करोड़ का बॉन्ड खरीदा, उसने तो 5 दिन बाद ईडी रेड होता है, 2 अप्रैल 2022 को ईडी का रेड होता है, 409 करोड़ का एसेट जब्त होता है और 7 अप्रैल को उस 5 दिन बाद ही वो 100 करोड़ का बॉन्ड खरीद लेता है। तो जाहिर है जिसके ईडी ने रेड किया, 400 करोड़ का उसका एसेट जब्त हुआ, वो 100 करोड़ का बॉन्ड लेकर आपको तो देने आया नहीं होगा या आम आदमी पार्टी को दिया नहीं होगा, तो वही देगा जहां ईडी का कोई कनेक्शन हो।
एग्जैक्टली। कुछ मैं एक बात यहाँ पे कहना चाहती हूँ, कुछ लोग एक ये कुतर्क कर रहे हैं कि अरे भाई ये तो आपको भी मिला होगा। भाई हम सरकार में तो है नहीं ना, हम केंद्र में सरकार में है जहां पर हमारे अधीन ईडी सीबीआई और इनकम टैक्स है, तो हम तो इनसे रेड नहीं करा सकते हैं, और ना हम इस पोजीशन में है कि हम बड़े बड़े हाईवे, बड़े बड़े पोर्ट, बड़े बड़े पावर प्लांट का टेंडर निकाल दें। वो काम तो केंद्र सरकार और बीजेपी कर रही है।
लेकिन इसका एक काउंटर सवाल है कि अभी तक 3 दिसंबर के पहले तक छत्तीसगढ़ में आपकी सरकार थी, राजस्थान में सरकार थी, अभी भी मान लो कर्नाटक हिमाचल में सरकार है, तो ये तो कहा जा सकता है कि उन सरकारों में ठेके उन कंपनियों को मिले होंगे।
बिल्कुल पूछिए। बिल्कुल है।
बहुत सारी ऐसी भी कंपनियां होती है जो स्टेट में ठेके लेती है, राज्य सरकारों से ठेके लेती है, फूड पार्क से लेकर तमाम तरह के कंस्ट्रक्शन के ठेके। तो ये आरोप आप पर भी लगेगा कि जो आपको जो ये मिला है कांग्रेस को 1421 करोड़, इसमें भी बहुत सारी ऐसी कंपनियां हो सकती है। स्क्रीन पर उनके नंबर्स दिखा रहे हैं, हालांकि आपसे ज्यादा टीएमसी को मिला है। सुप्रिया श्रीनेत,
तो आप ये सोच लीजिए कि एक नेशनल पार्टी को एक लोकल स्टेट पार्टी से कम पैसा मिला है। क्यों मिला है ये इसका जवाब सब जानते हैं। मैं अपनी बात पर अड़ी रहूंगी और इसलिए अड़ी रहूंगी क्योंकि हम ना केंद्र में हैं ना हम वो बड़े प्रोजेक्ट्स दे सकते हैं। स्टेट्स के प्रोजेक्ट्स छोटे प्रोजेक्ट्स होते हैं। स्टेट्स के प्रोजेक्ट्स 47,000 करोड़ के और 9,000 करोड़ के और 16,000 करोड़ के नहीं है। और मैं तो कह रही हूं ना, अगर हमारी सरकार
तो कहेंगे इसीलिए आपको छोटी रकम मिली, इसीलिए आपको छोटी रकम मिली।
नहीं, ऐसा नहीं है, बिल्कुल भी ऐसा नहीं है। मैं तो कह रही हूँ, हम तो अभी आए हैं तेलंगाना में, हम तो अभी आए हैं हिमाचल में, कर लीजिए ना तफ्तीश, दिखा दीजिए ना क्विड प्रो को। आप नहीं दिखा पाइएगा क्योंकि आपका दामन इतना दागदार है। लेकिन सबसे ज्यादा अगर कोई आज दागदार है तो वो इस देश का मुख्य धारा का मीडिया है। एक मीडिया चैनल इस पर शो नहीं कर रहा है कि ये लूट, जो महालूट लीगलाइज, जो कानून बनाकर भ्रष्टाचार किया जा रहा था, उसका पर्दाफाश इतना बड़ा हुआ है, लेकिन हिम्मत नहीं है ये बड़े बड़े स्टार एंकर्स में कि सवाल पूछ ले सरकार से।